Hi guys, welcome back in our channel. Myself is Manjeet Yadav. तो आज मैं आपको एक बहुत अच्छी खुशखबरी देने वाला हूँ कि यदि आप polytechnic के स्टूडेंट हैं, सिक्स सेमेस्टर यानी फाइनल ईयर के civil डिपार्टमेंट से अगर आप हैं, तो आपके लिए मैं जो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट हैं आपके, जैसे design of steel structure and quantity of surveying and valuation, ये दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो कि न्यूमेरिकली सब्जेक्ट हैं, इनमें काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो इन दोनों सब्जेक्ट को, हालांकि और भी मैं सब्जेक्ट कवर करने वाला हूं, बट इन दो सब्जेक्ट को सबसे पहले स्टार्ट करने जा रहा हूं और एक फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ाऊंगा। इसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाएगा और कंप्लीट वीडियो पूरा आपको मिलेगा इस चैनल के माध्यम से। वैसे मैं ऑलरेडी इस चैनल के माध्यम से पूरा कंप्लीट डाल चुका हुआ हूँ पहले से भी, बट मैं फिर से स्टार्ट करने जा रहा हूँ क्योंकि syllabus में भी थोड़ा बहुत चेंजिंग आया हुआ है। तो न्यू syllabus के अकॉर्डिंग, जो भी आपके अकॉर्डिंग टू बोर्ड जो भी syllabus है नया, उसके हिसाब से मैं आपको पढ़ाऊँगा। ठीक है, तो फिर आज से ही स्टार्ट करने वाला हूँ। आज syllabus की बात करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर से जो है आपको चैप्टर फर्स्ट से स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, तो यदि आप लोग पहली बार आए हैं इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कोई भी न्यू वीडियो का अपलोड अपलोडिंग हो तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। और एक अच्छी बात मैं आपको ये बताऊं कि इसमें जो है मैं आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में यानी बायलैंग्वेज कवर करूंगा इसको, क्योंकि काफ़ी बच्चे हिंदी मीडियम वाले भी होते हैं तो उन्हें भी प्रॉब्लम ना हो। बट syllabus हिंदी में नहीं करूँगा, क्योंकि उसके बाद जब मैं चैप्टर वाइज स्टार्ट करूँगा तो उसमें उस चैप्टर में क्या कवर करने वाला हूँ उस पर डिस्कस करेंगे और उसमें जो भी प्रॉब्लम और क्वेश्चन न्यूमेरिकल थ्योरी जो भी होगा उसको कवर करते जाएंगे। ठीक है, तो design of steel structure, देखिए लाइव वीडियो में काफ़ी समय लगता है, लाइव लेने में काफ़ी बातचीत वगैरह हो जाती है, तो उसे मैं कम लाइक करता हूँ। हाँ, ये है कि ज़्यादातर मैं आपको अपलोडिंग वीडियो ही आप तक पहुँचाऊँगा, बीच बीच में लाइव लूँगा। यदि आपको कोई प्रॉब्लम होती है, ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, उसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो रिकॉर्डिंग वीडियो में क्या होता है कि आपका टाइम बचता है, इसमें आपका टाइम वेस्ट नहीं होता है। ठीक है, क्योंकि point टू point हम लोग केवल उसी पे बात करते हैं। ठीक है, तो design of steel structure में आपके syllabus में जो दिया गया है वो दस चैप्टर दिया गया है। इस सब्जेक्ट में हम लोग दस चैप्टर कवर करने वाले हैं। पहला चैप्टर है स्ट्रक्चरल स्टील एंड सेक्शन। पहले चैप्टर की अगर हम बात करें तो क्या है, Structural steel and section. इसमें स्टील के जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसको हम लोग पढ़ेंगे, स्टील कितने टाइप की होती है वो पढ़ेंगे, स्टील के कौन-कौन से सेक्शन होते हैं जो हम structure में यूज करते हैं, कितने टाइप के सेक्शन होते हैं, वो सब के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, सेकेंड चैप्टर आपका है कनेक्शन, यहाँ से स्टार्ट हो जाता है और कनेक्शन में हमें तीन चैप्टर पढ़ना है, rivet connection, bolt connection and weld connection. Rivet, bolt और वेल्ड तीनों। तो सेकेंड चैप्टर आपका है रिवेटेड कनेक्शन, उसके बाद बोल्ट कनेक्शन है, बोल्ट कनेक्शन है एंड फोर्थ चैप्टर में वेल्डेड कनेक्शन पढ़ेंगे, वेल्डेड कनेक्शंस। फिफ्थ चैप्टर में टेंशन मेंबर, फिफ्थ में टेंशन मेंबर, उसके बाद कंप्रेशन मेंबर, ठीक है, कंप्रेशन मेंबर यानी दोनों मेंबर हम पढ़ेंगे यहाँ पे, टेंशन मेंबर और कंप्रेशन मेंबर। उसके बाद रूफ ट्रसेस के बारे में पढ़ेंगे, रूफ ट्रसेस, रूफ ट्रसेस के बाद जो है कॉलम बेस पढ़ेंगे, कॉलम बेस के बाद आपके दो चैप्टर और बचेंगे, जिसमें अगला चैप्टर है आपका बीम्स के बारे में पढ़ेंगे, स्टील बीम्स, बीम्स, ठीक है, जो structure में बीम यूज किए जाते हैं उसकी चर्चा करेंगे। एंड लास्ट चैप्टर आपका है fabrication and erection of steel structure, like trusses, column and girders.
तो ये दस चैप्टर हैं जिनको हम लोग पढ़ने वाले हैं डीएसएस सब्जेक्ट में, यानी कि design of steel structure में। ठीक है, तो आज से ही तैयार हो जाइए और बिल्कुल स्टार्ट कर दीजिए। मैं जीरो से यानी पहले चैप्टर से ही स्टार्ट करने वाला हूँ और आपको जो है इन चैप्टर में इस चैप्टर का जो कॉन्सेप्ट है वो भी बताऊंगा, इनके जो थ्योरी हैं वो सब बताएंगे, जितने भी न्यूमेरिकल इसमें आते हैं, जितने भी एग्ज़ाम भी उसे देखा जाए या आपके आगे फ्यूचर में भी काम आने वाले हैं जो उनके व्यू से देखा जाए तो जितने भी आपके syllabus के हिसाब से है वो सब कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा और न्यूमेरिकल ज़्यादा से ज़्यादा लगाएंगे क्योंकि एग्ज़ाम में काफ़ी न्यूमेरिकल इस सब्जेक्ट से पूछा जाता है। ठीक है, तो तैयार हो जाइए, अब नेक्स्ट लेक्चर से मिलूंगा पहले चैप्टर के साथ, यानी कि स्ट्रक्चरल स्टील एंड सेक्शन।